मेरी है ना एक ऐसी trading strategy थी जिसमें बैक टेस्ट रिपोर्ट तो बहुत ही ज्यादा अच्छा आ रहा था एंड कुछ टाइम के लिए वो स्ट्रैटेजी चल भी रही थी, बट कुछ ही दिनों के बाद, कुछ ही हफ्तों के बाद मैंने ये नोटिस किया कि बैक टेस्ट के हिसाब से वो स्ट्रैटेजी नहीं चल रही है। तो आज की वीडियो में यही डिस्कस करने वाले हैं। I am pretty sure आपके साथ भी कभी ना कभी ये हुआ होगा या आपने सुना तो होगा दूसरे ट्रेडर्स से या आपके फ्रेंड से कि उनकी trading strategy चलना बंद ही हो गई। तो अगेन डिस्कस ये करने वाले हैं कि क्यों trading strategies बंद हो जाती है चलना एंड कैसे हम इसको काउंटरएक्ट कर सकते हैं, कैसे एक प्रॉपर trading strategy बना सकते हैं। पर आगे बढ़ने के पहले make sure to like the video and subscribe to our channel as well. And चलो इस वीडियो को मैं शुरू करता हूं। सो कि सब फाइन जा रहा होता है, हम trading strategy में बैक टेस्ट रिपोर्ट निकालते हैं, बहुत अच्छे से हमें ये देखने को मिलता है कि 50% रिटर्न्स मुझे एवरी सिंगल मंथ मिलते जाएगा एंड ईयर एंड तक अगर मैं कंपाउंडिंग नहीं भी करूं, 50% अगर मुझे मिल रहा है तो 600% का रिटर्न्स मुझे मिल जाएगा, राइट। सो ये बहुत ही कॉमन चीज होती है बैक टेस्ट रिपोर्ट्स में, बट एक्चुअली जब भी हम लाइव ट्रेड्स या इवन पेपर ट्रेड्स लेना शुरू करते हैं, रियल मनी डाले बिना भी जब भी हम एक्चुअली उस स्ट्रैटेजी को टेस्ट करते हैं लाइव मार्केट्स में, क्या होता है, वो जो स्ट्रैटेजी है वो चलना बंद कर लेती है। तो ऐसे लगता है कि यार आज ही इसको बंद होना था क्या, क्योंकि मैंने आज ही बैक टेस्ट रिपोर्ट कंप्लीट किया, आज ही इतने अच्छे रिटर्न्स मुझे देखने को मिले एंड इस स्ट्रैटेजी ने आज ही मुझे धोखा दे दिया एंड आज से ही चलना बंद हो गया। तो अगेन हम पहले तो ये डिस्कस करते हैं कि क्यों trading strategies बंद होती है चलना। यहाँ पर बहुत सारे रीजंस होते हैं गाइज। यहाँ पर अगर आपके पास एक डेटा सेट है तो कुछ ना कुछ ट्वीकिंग कर करके क्या होता है ना, हम डेफिनेटली एक स्ट्रैटेजी को वर्केबल बना सकते हैं बेस्ड ऑन हिस्टोरिकल डेटा। तो लेट्स से कि मैं आपको 10 नंबर देता हूं या 10 डेटा पॉइंट्स देता हूं, राइट। तो यहां पर आप कुछ ना कुछ तो पैटर्न निकाल ही लोगे। लेट्स से अगर मैं आपको 1000 इटरेशंस देता हूं, उसमें से एक या दो पैटर्न्स तो ऐसे होंगे जहां पर बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। बट ये आपको ध्यान में रखना है कि गाइज हमें जो स्ट्रैटेजी है वो फ्यूचर में यूज करनी है, हमें पास्ट में उसको यूज नहीं करना है। तो जब भी हम एक स्ट्रैटेजी को डिजाइन कर रहे हैं, बहुत ट्रेडर्स क्या करते हैं, लेट्स से कि आपके पास हाइपोथेटिकली, uh, 100 डेटा पॉइंट्स है, तो फर्स्ट 50 पे वो टेस्ट करेंगे डेटा पॉइंट्स पे, फर्स्ट 50 डेटा पॉइंट्स पे वो टेस्ट करेंगे एंड तभी देखेंगे कि क्या वो trading strategy फर्स्ट 50 में चल रही है या नहीं। जितना ऑप्टिमाइजेशन करना है, जितना आपको ट्वीकिंग करना है, जितने इंडिकेटर्स बदलने हैं, इंडिकेटर्स के सेटिंग्स बदलने हैं, पोजीशन साइज, जो भी वेरिएबल्स आप सोच सकते हो trading में, वो सारे वेरिएबल्स आपको फर्स्ट 50 में ही बदलने हैं। फिर आप क्या कर सकते हो, उसके बाद वो स्ट्रैटेजी एक बार रेडी हो गई फर्स्ट 50 में, उसके बाद आपको नेक्स्ट 50 में उसको डाल के देखना है। तो वहां पर बिल्कुल भी ट्वीकिंग अलाउड नहीं है, keep that in mind. Next 50 में जब भी आप डाल के देखोगे आपको ये पता चलेगा कि क्या एक्चुअली वो स्ट्रैटेजी जो आपने फाइन ट्यून कर ली है क्या वो स्ट्रैटेजी एक्चुअली चल रही है या नहीं। उसके बाद आप कंप्लीट डेटा सेट पे लगा के देख सकते हो कि आपके रिटर्न्स कैसे हैं, आपका ड्रॉडाउन कैसा है, विन रेशियो कैसा है, लॉस रेशियो कैसा है, continuous winning streaks and losing streaks कितने हैं एक्सेट्रा। वन सेकेंड, जो भी आप मैट्रिक्स फॉलो करते हो। तो ये यहाँ पर एक काफ़ी अच्छी ट्रिक है, आप बोल सकते हो डेटा सेट्स को डिवाइड कर देना। तो वो कंप्लीटली आपके ऊपर है कि ऐसे ही नहीं है कि आपको हाफ डेटा सेट लेना है, 25% डेटा सेट लेना है। आपको जितना ज़्यादा कंफर्टेबल लगता है उतना आप ज़्यादा परसेंटेज स्टार्ट में यूज़ कर सकते हो एंड बाद में आप अपने स्ट्रैटेजी को एक्चुअली रिमेनिंग डेटा सेट पे यूज़ कर सकते हो। सो ये तो हो गई कर्व फिटिंग की बात। So curve fitting once again क्या होता है कि आपने हिस्टोरिकल डेटा के हिसाब से उस स्ट्रैटेजी को इतना फाइन ट्यून कर लिया कि यार कुछ ना कुछ तो चलने ही वाला है उस हिस्टोरिकल डेटा पे, बट क्या एक्चुअली वो फ्यूचर में चलेगा या नहीं, वो सबसे अनसर्टेन होता है। नेक्स्ट पॉइंट की अगर मैं बात करूं तो हो सकता है कि मार्केट में ही कुछ चेंज आ गया हो, स्ट्रक्चरल चेंजेस आते हैं। कभी कभार ऐसे हो सकता है कि, अ, 2017 का अगर आप मार्केट देखोगे तो इंट्राडे ट्रेडर्स को काफी ज्यादा प्रॉब्लम हो रही थी, बिकॉज जो इंट्राडे में ट्रेंड्स है वो काफी अच्छे से नहीं आ रहे थे। वेराज अगर आप चार्ट्स देखोगे, डेली चार्ट्स देखोगे तो काफी अच्छे से पोजिशनल आप बोल सकते हो ट्रेडर्स को अच्छा प्रॉफिट्स मिले होंगे, बिकॉज एक ट्रेंडिंग मार्केट था 2017 में on a positional basis. So ये आपको देखने का मिल रहा है कि यार यहाँ पर इंट्राडे ट्रेडर्स हो सकता है थोड़ा सा, अ, उनका सिस्टम इतने अच्छे, इतना अच्छे से नहीं चल रहा हो, वेराज जो पोजिशनल ट्रेडर्स हैं उनका काफी अच्छा प्रॉफिट्स बन रहा हो। तो यहाँ पर कभी कभार ऐसे मार्केट में चेंजेस आ जाते हैं, कभी कभार बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग हो जाता है मार्केट, कभी कभार बहुत साइडवेज हो जाता है। सो अगर मैं 2008 के टॉप से बात करूं, if I am not wrong, almost 5 years का कंसोलिडेशन था, उसके बाद जाके एक न्यू हाई बनाया 2008 के क्रैश के बाद निफ्टी ने, राइट। तो यहाँ पर 2013 के आसपास न्यू हाई बनाया था एंड ब्रेकआउट तभी आया। बट यहाँ पर क्या हो रहा था, जो भी इक्विटी ट्रेडर्स होंगे उनको डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम हुआ रहेगा, बिकॉज इतने बड़े जो फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद 5 इयर्स का कुछ खास मोमेंटम ही नहीं था एंड इक्विटी ट्रेडर्स को सिर्फ लॉन्ग साइड में यानी बाइंग साइड पे ही प्रॉफिट्स होते हैं, राइट। सो ये हो गया मार्केट रिजीम का चेंज। ऐसे भी हो सकता है, मैंने कोई ट्रेडर से ये भी सुना है कि जब भी वीकली ऑप्शंस इंट्रोड्यूस हुए थे, बहुत सारे सिस्टम्स या तो बहुत ही अच्छा करने लग गए या तो बहुत ही ज्यादा खराब करने लग गए। तो ऐसे इवेंट्स भी होते हैं जो हो सकता है पॉसिबली मार्केट स्ट्रक्चर को ही चेंज कर दे। वीकली ऑप्शंस के बाद मैंने भी ये नोटिस किया कि इतने ज्यादा ट्रेंड्स बहुत ऑफन नहीं आ रहे हैं, उसके पहले अच्छे खासे ट्रेंड्स आ जाते थे, राइट। सो ऐसे बहुत सारी चीजें होती हैं। जैसे अभी फिन निफ्टी इंट्रोड्यूस हुआ तो बहुत ट्रेडर्स ये मानते हैं कि थोड़ा सा मूवमेंट चेंज हो गया है जो फाइनेंस स्टॉक्स में है एक्सेट्रा। तो ये हो गया मार्केट रिजीम का चेंज। तो हमने दो पॉइंट्स के बारे में डिस्कस किया, curve fitting and market regime change. Third हो सकता है कि आप में ही कोई बिहेवियरल चेंजेस आ गए हो या आप मे बी डिसिप्लिन्ड इतने नहीं रहे हो या ऑलरेडी आप डिसिप्लिन नहीं थे बैक टेस्ट रिपोर्ट्स के हिसाब से।
तो यहाँ पर क्या होता है, बैक टेस्ट में तो आपको प्रॉपर रूल्स के साथ आपको देखने को मिलता है कि यार ये trading strategy है, ये रूल्स है एंड ये मेरे रिजल्ट्स है। बट रियल लाइफ में क्या हो सकता है, स्लिपेजेस आ सकते हैं, हो सकता है आपने कोई ट्रेड्स मिस कर दिए बिकॉज ऑफ फियर और बिकॉज ऑफ एक्साइटमेंट या जो भी आपका इमोशंस की वजह से आपने एक trade नहीं लिया, दो trade नहीं लिया, दस पंद्रह trade ऐसे ओवर टाइम मिस कर दिए जो आपके विनिंग ट्रेड्स हो सकते हैं, राइट। सो यहाँ पर यह भी हो सकता है कि बिहेवियर की वजह से आपको बहुत डिफरेंस देखने को मिल रहा है बैक टेस्ट रिपोर्ट में एंड एक्चुअल trading स्टैट्स में। तो यहाँ पर क्या कर सकते हैं, हम हमेशा कंपेयर कर सकते हैं दोनों को। एवरी डे अगर आप स्ट्रैटेजी को trade कर रहे हो, चलो एवरी डे नहीं भी करना है तो एवरी वीक एंड पे आप देख सकते हो कि आपका बैक टेस्ट क्या बोल रहा है एंड आपके एक्चुअल trading रिजल्ट्स क्या बोल रहे हैं। चलो इसके बारे में तो बात कर लिया, अभी क्या चेंजेस हमें लाने चाहिए अपने trading strategy में या ट्रे-, क्या trading strategy में हमें देखना चाहिए ताकि ये सारी चीजें एलिमिनेट हो जाए एंड हम एक्चुअली प्रॉफिट्स कर पाए अपने trading strategy बना के। सो गाइस फर्स्ट तो बहुत ही सिंपल अगर मेरे दिमाग में कुछ आता है तो वो है बेसिक्स ऑफ मार्केट स्ट्रक्चर। तो कुछ चीजें आपको पता होनी चाहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है, ट्रेंड फॉलोइंग ऑलमोस्ट इतने सालों से किए जा रहा है, इतने सालों से ट्रेंड्स एग्जिस्ट कर रहे हैं, तो वेरी काइंड ऑफ इम्पॉसिबल भी आप बोल सकते हो कि ट्रेंड फॉलोइंग कंप्लीटली बंद ही हो जाएगा। ऐसे हो सकता है कि कुछ साल जैसे 2008 से 13 का टाइम पीरियड वापस से कभी ना कभी आए जहां पर कुछ खास ट्रेंड नहीं हो। पर यहां पर अगर आप फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में trade कर रहे हो 2008 में भी आपको डिसेंट अपॉर्चुनिटी मिला होगा on the short side, right. तो वहां पर भी ट्रेंड था एंड अगर आप इंट्राडे ट्रेडर हो तो एवरी डे आपको हो सकता है पॉसिबली कुछ ना कुछ ट्रेंड मिल जाए। तो ट्रेंड फॉलोइंग जैसा स्ट्रक्चर आपको पता है कि एग्जिस्ट करता है, तो अगर आप अपना trading strategy को ही ट्रेंड फॉलोइंग वाला बनाओगे, वेरी लाइकली है कि चलो थोड़ा सा अंडर परफॉर्मेंस अगर आ गया, एक साल दो साल भी अंडर परफॉर्मेंस आ गया, बट बिकॉज ट्रेंड्स एग्जिस्ट करते हैं मार्केट में, इवेंचुअली आपका trading सिस्टम जो है वो कैच अप कर लेगा। ये हो गया एक पॉइंट। सेकंड पॉइंट अगर मैं बताऊं तो वेरी सिंपल डाउ थियोरी जो है हायर हाई हायर लो की थ्योरी या लोअर हाई लोअर लो की थ्योरी, यहां पर भी हम ट्रेंड्स को डिफाइन करते हैं। तो ये भी बहुत सालों से एग्जिस्ट करे जा रही है, ये जो थियोरी है वो राइट प्रूफ हो चुकी है एंड आप खुद भी जाके चार्ट्स पे देख सकते हो। डिसेंट अगर आपको लोअर हाई लोअर लो मिलता है, वेरी ऑफन वो जो डाउन ट्रेंड है वो कंटिन्यू होती है एंड अब अगर आपको हायर हाई हायर लो मिलता है तो अगेन अप ट्रेंड कंटिन्यू रहती है। तो इसके हिसाब से आप कोई सिस्टम बना सकते हो, राइट। सो ये हो गया दो सिंपल चीजें जो एग्जिस्ट करती है मार्केट्स में। तो अगर हम इन चीजों को फॉलो करें, वेरी अनलाइकली होता है कि हमारा सिस्टम जो है वो कंप्लीटली ऑफ बीट हो जाए, कंप्लीटली बंद ही हो जाए सडनली वर्क करना। वेराज अगर मैं कोई इंडिकेटर लूंगा, उसको एकदम फाइन ट्यून करूंगा हिस्टोरिकल डेटा के हिसाब से, हो सकता है वो थोड़ा सा बंद हो जाए। तो यहाँ पर इंडिकेटर्स भी बहुत सारे प्राइस से ही डिराइव होते हैं। तो इंडिकेटर्स भी अगर आप जितना ज्यादा फाइन ट्यून ना करो उतना आपकी trading strategy के लिए बेटर हो सकता है।
एक ही इंडिकेटर आपको लेना है या दो indicator at max. I don't think पाँच, दस, पंद्रह, बीस इंडिकेटर आपको चाहिए कोई भी trading strategy में। एंड जितना ज़्यादा आप प्राइस पे फोकस रखोगे, प्राइस एक्शन trading strategy पे, उतना एटलीस्ट मेरा बिलीफ सिस्टम ये बोलता है कि उतना ही ज़्यादा आपका जो trading strategy है वो मार्केट में वर्क करते रहेगा। जितना कम आप इंडिकेटर्स को यूज करोगे उतना लाइकली होगा कि उतने ही लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम के लिए आपकी trading strategy वर्क करेगी। तो ये भी बात हो गई। बट अभी ऐसे हो सकता है कि जैसे 2008 से 13 जो हमारी स्ट्रैटेजी है वो इक्विटी ट्रेडर्स के लिए तो डेफिनेटली नहीं चल रही होगी, बिकॉज फाइव इयर्स का कंसोलिडेशन आ गया था मार्केट्स में। तो इस टाइम पीरियड में हम क्या कर सकते हैं, हो सकता है गाइस कि जब भी आपको ट्रेंड फॉलोइंग नहीं दे-, देखने को मिल रहा हो इक्विटी साइड पे, आप यहाँ पर मल्टीपल trading strategies को चूज कर सकते हो अपने लिए। तो ऐसे हो सकता है कि अगर ऐसा कुछ पीरियड आ गया तो आप शॉर्ट साइड पे trade करो कोई दूसरी स्ट्रैटेजी से। तो इक्विटी जो आपकी स्ट्रैटेजी चल रही है इक्विटी में वो तो आपको चालू रखना ही चाहिए, बिकॉज आपको पता नहीं है कि कभी वापस से मार्केट आपके फेवर में आ जाएगा। बट साथ ही साथ अगर आपके पास एक ऐसी स्ट्रैटेजी है जो शॉर्ट साइड पे भी trade कर सकती है तो आपका जो ओवरऑल इक्विटी कर्व है वो स्मूथ हो जाएगा। बहुत सारे ट्रेडर्स इंट्राडे में भी करते हैं, एफ एन ओ एंड पोजिशनल में भी करते हैं, बिकॉज 2017 जैसा सिनेरियो भी हो सकता है जहां पर इंट्राडे में ट्रेंड्स नहीं आ रहे हैं, पोजिशनल साइड में ट्रेंड्स जरूर आ रहे हैं, राइट। सो ऐसे डाइवर्सिफाई करना भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है स्ट्रैटेजीज को। फिर ए-, एक और चीज हम डाइवर्सिफिकेशन में कर सकते हैं, एक ट्रेंड फॉलोइंग की स्ट्रैटेजी मैं अपनाऊं एंड एक मीन रिवर्जन की स्ट्रैटेजी अपनाऊं। तो ऐसे हो सकता है कि मार्केट बहुत अच्छे से ट्रेंड्स दे रहा हो, तभी मीन रिवर्जन मेरा थोड़ा सा लॉस देगा मुझे। वेराज अगर मार्केट बहुत ही ज़्यादा चॉपी है, बहुत ही ज़्यादा साइडवेज है, मीन रिवर्जन मुझे अच्छे प्रॉफिट्स देगा एंड ट्रेंड फॉलोइंग हो सकता है थोड़े लॉसेस दे दे। तो यहाँ पर क्या होगा, एज लॉन्ग एज दोनों स्ट्रैटेजीज यानी ट्रेंड फॉलोइंग और मीन रिवर्जन के स्ट्रैटेजीज लॉन्गर होराइजन में प्रॉफिटेबल है, दोनों आपको प्रॉफिट्स देने ही वाले हैं। तो आपका जो इक्विटी कर्व है वो ट्रेंड फॉलोइंग वाले मार्केट में भी स्मूथ होगा एंड मीन रिवर्जन के मार्केट में भी पॉसिबली स्मूथ हो सकता है। तो ये सारे पॉइंट्स थे जो आपको trading strategy बनाने के पहले समझना चाहिए, या अगर आपका कोई एग्जिस्टिंग स्ट्रैटेजी भी है उस पर भी ये सारी चीजें आप अप्लाई जरूर कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, एज ऑलवेज छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी, please make sure to like the video and subscribe to our channel as well अगर आपने ऑलरेडी नहीं किया है तो। और मैं आपको मिलता हूं अगले वीडियो में। Bye bye.
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Please read the risk disclosure documents carefully before investing in equity shares, derivatives, mutual fund, and or other instruments traded on the stock exchanges.